Hello everyone, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे ही होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपके उत्तर प्रदेश के अंदर D Pharma के कितने कॉलेजेस हैं, तो आपके जो गवर्नमेंट कितने कॉलेजेस हैं, एडेड कितने कॉलेजेस हैं, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आपके एडेड कॉलेज कितने हैं। एडेड कॉलेज जो आपके हैं उत्तर प्रदेश सिर्फ मात्र दो एडेड कॉलेज है। कौन कौन से हैं आइए जानते हैं। सबसे पहला है आपका जनता पॉलिटेक्निक कॉलेज जहांगीराबाद बुलंदशहर में। जो किस टाइप का ये कॉलेज है आपका कॉलेज टाइप, ये आपका एडेड कॉलेज है। एडेड कॉलेज क्या होते हैं? एडेड कॉलेज वो कॉलेज होते हैं जो गवर्नमेंट की निगरानी में चलते हैं, गवर्नमेंट उनको थोड़ा सा चलाने के लिए फंड देता है। और वहीं आपकी गवर्नमेंट के जो पूरे Goverment college क्या होते हैं, गवर्नमेंट वो कॉलेज होते हैं जो पूरी तरह से गवर्नमेंट चलाता है। आपके जो Goverment college होते हैं उनकी फ़ीस कम होती है, वहीं एडेड कॉलेज की फ़ीस थोड़ी सी ज़्यादा होती है, ज़्यादा नहीं होती पर थोड़ी सी ज़्यादा होती है। फिर आपका सीट कितनी होती है, जो आपका जनता पॉलिटेक्निक कॉलेज जहांगीराबाद में बुलंदशहर में, उसमें कितनी सीट है? सिर्फ आपकी चवालीस सीट है। टोटल फीस कितनी है उसकी? आपकी फीस है अड़तीस हज़ार रुपये। ड्यूरेशन कितना है? ड्यूरेशन आपका जो D Pharma का है आपको सबको पता होगा, D Pharma का कोर्स आपका दो साल का, तो आपका कोर्स ड्यूरेशन है दो साल का। दूसरा जो आपका कॉलेज है वो है श्री रामदेवी रामदयाल त्रिपाठी गर्ल्स पॉलिटेक्निक कानपुर। जो आपका ये दूसरा कॉलेज है वो वो सिर्फ गर्ल्स के लिए है, उसमें बॉयज़ की सीटें नहीं हैं। तो ये कौन सा कॉलेज टाइप है? ये आपका एडेड कॉलेज है। इसमें सीटें कितनी है? इसमें चौवालीस सीटें हैं। टोटल फीस है आपकी अड़तीस हज़ार रुपये। अड़तीस हज़ार से थोड़ी ज़्यादा भी हो सकती है, थोड़ी कम हो सकती है, पर ज़्यादा नहीं हो सकती। ठीक है, आपका ड्यूरेशन है दो साल का। ये आपके दो एडेड कॉलेज हैं जो आपके UP के अंदर सिर्फ दो एडेड कॉलेज है। और Goverment college कितने हैं? गवर्नमेंट आपके चार कॉलेज हैं। चलिए ये तो आपके एडेड कॉलेज रहे। अब बात करेंगे Goverment college की कि कौन कौन से Goverment college हैं। तो सबसे पहला है आपका एक्सिन्स central of pharmacy Sarojini Nagar Lucknow में है। ये किस टाइप का कॉलेज है? इसका कॉलेज टाइप क्या है? ये Goverment college है आपका। इसमें सीटें कितनी हैं? इसमें सिक्सटी सिक्स सीटें हैं। और टोटल फीस कितनी है? पच्चीस हज़ार तीन सौ चालीस रुपये है। आगे भी हो सकती है, थोड़ा सा आगे पीछे हो सकता है। फिर ड्यूरेशन क्या है? दो साल का है। जो आपकी सबसे ज़्यादा सीटें हैं किसमें हैं? आपके centre of pharmacy Sarojini Nagar Lucknow में सबसे ज़्यादा आपकी सीटें हैं, वो भी सिक्सटी सिक्स सीटें हैं। फिर दूसरा है आपका गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक लखीमपुर खीरी। जो आपका दूसरा Goverment college है वो कहाँ है? वो लखीमपुर खीरी में है। कॉलेज टाइप क्या है? वो आपका Goverment college है। सीटें कितनी है? फोर्टी फोर सीटें हैं। टोटल फीस कितनी है? दस हज़ार नौ सौ चालीस। दस हज़ार नौ सौ चालीस सीट है वो आपकी, दस हज़ार नौ सौ चालीस आपकी फ़ीस है। थोड़ा सा आगे पीछे भी हो सकता है, ज़्यादा नहीं पर थोड़ा हो सकता है। ड्यूरेशन क्या है? दो साल का आपका कोर्स है तो दो साल ही आपका ड्यूरेशन रहेगा। जो आपका तीसरा कॉलेज है वो कौन सा?
तीसरा आपका कौन सा है? Government girls polytechnic Allahabad Prayagraj. जो आपका तीसरा है वो सिर्फ गर्ल्स के लिए ही है, बॉयज़ के लिए नहीं है। कॉलेज कौन सा टाइप का है? Goverment college है। सीटें कितनी है वहाँ पर आपकी? चौवालीस सीटें हैं। टोटल फीस कितनी है? दस हज़ार पाँच सौ साठ रुपये है। ड्यूरेशन क्या है? दो साल का है। फिर जो आपका फोर्थ था गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक जौनपुर में है। कॉलेज टाइप क्या है? Goverment college है। सीटें कितनी? फोर्टी फोर हैं। टोटल फीस कितनी है आपकी? पच्चीस हज़ार तीन सौ चालीस और ड्यूरेशन क्या है? दो साल। आपका जो UP के अंदर दो एडेड कॉलेज हैं और चार Goverment college हैं, टोटल आपके छः कॉलेज हैं। ऐसे कि प्राइवेट तो बहुत से कॉलेजेस हैं आपके UP के अंदर, पर जो आपके गवर्नमेंट और एडेड कॉलेज को मिला के टोटल आपके छः कॉलेज हैं। जो बच्चा डी फार्मा या बी फार्मा कर रहा है वो फटाफट प्ले स्टोर पे जाइए और प्ले स्टोर पे जाके बीएसपी फार्मेसी ऐप को डाउनलोड कीजिए, जहां पर आपको दो तरह के कोर्स देखने को मिलेंगे। पहला होगा मास्टर कोर्स, दूसरा होगा डिजिटल कोर्स। मास्टर कोर्स के बारे में बात करेंगे, जो आपका मास्टर कोर्स होगा उसकी वैलिडिटी होगी आपकी चौदह महीने की और उसका प्राइस क्या रहेगा? उसका प्राइस रहेगा मात्र इक्कीस सौ रुपये। इक्कीस सौ रुपये में आपको इतने सारे कंटेंट देखने को मिलेंगे। वो कंटेंट क्या क्या है आइए जानते हैं। सबसे पहले आपका प्री रिकॉर्डेड वीडियोज़ है, live classes live classes plus recording है आपकी, वहाँ पर लाइव क्लासेस भी चलेंगी। अगर आपकी लाइव क्लासेस छूट जाती है किसी कारण तो वो आपके ऐप के अंदर रिकॉर्ड हो जाएगी, आप किसी टाइम भी उसको देख सकते हैं। फिर आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मॉडल पेपर है, कंप्यूटराइज नोट की पीडीएफ भी मिलेगी, टीचर सपोर्ट रहेगा, लाइव क्लासेस मिलेगी, क्वेश्चन पेपर मिलेगा, हैंड रिटर्न नोट्स मिलेंगे जो आपके इस टाइप का, ये आपके हैंड रिटर्न नोट्स हैं। ये एक नोटबुक के अंदर आपके पांचों के पांचों सब्जेक्ट हैं जो टीचर ने खुद अपने हाथों से तैयार किए हैं और साथ ही साथ इसमें बहुत ही इजी लैंग्वेज में बताया गया है, बहुत अच्छे से डायग्राम को बहुत अच्छे से डायग्राम को डिज़ाइन किया गया है, फ्लो चार्ट में बताया गया है। ये नोटबुक आपके घर पे जाएगी, वो भी बिल्कुल फ्री में, ना ही आपसे डिलीवरी चार्ज लिया जाएगा और ना ही इस नोटबुक के आपसे कोई पैसा लिया जाएगा। फिर आपका वन शॉट वीडियोस रहेगी, होम डिलीवरी नोट्स की तो हम बात कर चुके हैं, जो नोटबुक आपके घर पे जाएगी वो भी बिल्कुल फ्री में। डाउट सेशन रहेगा, अगर आपको कोई डाउट रहता है तो वो टीचर आपके डाउट को क्लियर करेगा। एक्स्ट्रा क्लासेस रहेगी, टीचर सपोर्ट प्लस गिफ्ट रहेगा। मास्टर कोर्स के अंदर आपके घर पे एक गिफ्ट भी जाएगा, वो गिफ्ट क्या रहने वाला है वो आपके घर जाके ही पता चलेगा। सेकंड था।
डिजिटल कोर्स की वैलिडिटी क्या है? बारह महीने की, जबकि आपके मास्टर कोर्स की वैलिडिटी क्या थी? चौदह महीने की। फिर इसका प्राइस है सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपये। इसके अंदर क्या क्या कंटेंट मिलेंगे आइए जानते हैं। प्री रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेगी, लाइव क्लासेस प्रेस रिकॉर्डिंग मिलेगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे, मॉडल पेपर मिलेंगे, कंप्यूटराइज मिलेगी। डिजिटल कोर्स के अंदर आपको कंप्यूटराइज नोट की पीडीएफ मिलेगी। जैसा कि मास्टर कोर्स के अंदर आपके घर पे एक नोटबुक जा रही थी, वैसी कोई नोटबुक आपके डिजिटल कोर्स में घर पे नहीं जाएगी। टीचर सपोर्ट मिलेगा, लाइव क्लासेस मिलेगी। तो आपके लिए जो बेस्ट था वो कौन सा कोर्स था? मास्टर कोर्स था। मास्टर कोर्स ही क्यों बेस्ट था? क्योंकि वहाँ पे आपके घर पे नोटबुक जा रही थी जो आप कभी भी पढ़ सकते हैं, आपके पास लाइफ टाइम रहने वाली थी। और साथ ही साथ वहाँ आपको मैराथन क्लासेस भी मिल रही है। जैसा कि मैराथन क्लासेस क्या होती हैं, आपका एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम होने से पाँच छः दिन पहले आपकी टीचर लगातार छः सात घंटे क्लास लेता, उस क्लास में आपके पूरे सिलेबस को कंप्लीट कराता, क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, क्या इंपॉर्टेंट रहने वाला है, किस टाइप से क्वेश्चन सब आपको मैराथन क्लासेस के अंदर बताया जाता है। तो फटाफट प्ले स्टोर पर जाइए और बीएसपी फार्मेसी के मास्टर कोर्स को ज्वाइन कीजिए। वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए थैंक यू.